So hey, hello everyone, this is Gaurav Tiwari and I welcome you all in this video series of web development, जहां पे इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे how to add multiple buttons in web page. जैसे सपोज करिए अगर मुझे कुछ इस टाइप का सीन क्रिएट करना है कि एंटर योर नेम करके एक कॉलम आएगा जहां पे स्टूडेंट अपना नाम लिखेगा, ठीक है, एंटर स्टूडेंट नेम में अपना नाम लिखेगा। और अगर लेट्स से हम चाहते हैं उस स्टूडेंट को ऐड करना है तो हम ऐड पे बटन दबाएंगे, और अगर हमें रिमूव करना है तो हम रिमूव पे बटन दबाएंगे। मतलब हम दो दो बटन्स यहाँ पे लगा रहे हैं एक ही वेब पेज के अंदर, ऐड करने के लिए ऐड और रिमूव करने के लिए रिमूव, ठीक है। अब इसको हम पहले देखते हैं चल के कि कैसे हम ये चीज कर पाएंगे और उसके बाद फिर अपन आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो लेट्स से यहाँ पे मैं ये सब चीजें हटा देता हूँ। ओके, मेथड यहाँ पे मैं रखता हूँ फिलहाल गेट, ठीक है, मेथड इक्वल्स टू गेट। चलिए एंटर योर यहाँ पे अपन कर देते हैं, लेट्स से इसको हटाते हैं। चलिए तो पहले अपन, अ, लेट्स से एक इनपुट टैग बना लेते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं एंटर नेम, ठीक है, इनपुट टैग बना लेते हैं, input, input type equals to input type equals to text, name equals to user name and value equals to let's say enter name, default value हमने ये दे दिया। नाउ दो बटन्स अपन क्रिएट कर रहे हैं सबमिट करने के लिए, ठीक है। तो मैंने लिखा input type equals to submit, ठीक है, input type equals to submit and name equals to something, अभी अपन लिख देते हैं लेट्स से, um, ओके, uh, नेम अभी अपन रखते हैं let's say value, value, value मैंने रखा यहाँ पे लेट्स से ऐड, ठीक है। चलो इसको नेम को मैं रख देता हूँ यूजर, ठीक। सेम टू सेम यहाँ पे एक और अपन बटन क्रिएट करते हैं सबमिट के लिए, input type equals to submit, name equals to user and value equals to let's say value equals to remove. Okay, okay, so अब अपन क्या करते हैं, दो हमारे पास सबमिट बटन्स हो गई, ठीक, एक हमारे पास हो गया यहाँ पे एंटर नेम वाला कॉलम, ठीक, फॉर्म का एक्शन हो गया thanks dot H T M L, इसको सेव करते हैं, let's try to, uh, save this and we will run this. Thanks dot H T M L चल गया ये, जस्ट अ सेकेंड। हाँ, अब यहाँ पे देखिए आ रहा है एंटर नेम, ठीक, एंटर नेम में मैंने डाला गौरव, गौरव, ठीक, एंटर नेम गौरव मैंने लिखा, मैंने क्लिक किया ऐड। अब देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया ऐड, आप ऊपर देखिए यहाँ पे ऊपर क्या हो रहा है, ऊपर बोल रहा है user name equals to Gaurav and user equals to add. मतलब यहाँ पे जो यूजर नेम है वो तो गौरव है, और जो उन्होंने एक्शन लिया है यहाँ पर, जो हमने जिसको नाम वहाँ पे यूजर दे दिया था, मैं इसको नाम चलिए एक्शन दे देता हूँ इसकी जगह, यहाँ पे यूजर की जगह इसका नाम मैं दे देता हूँ एक्शन, कि क्या एक्शन किया है इन्होंने। नाम आप कुछ भी रख सकते हो वैसे इस एट्रीब्यूट का, हम जस्ट, हम जस्ट देखने के लिए कर रहे हैं एक्शन, क्या एक्शन परफॉर्म किया है, ठीक है। Let's go back, let's try to run this. Name equals to let's say Gaurav Tiwari, ठीक, या चलिए गौरव रहने देते हैं, गौरव, एंड मैंने बोला रिमूव, ठीक। तो अब देखिए ऊपर यूआरएल के अंदर क्या आ रहा है कि यूजर नेम था Gaurav and action equals to है रिमूव। मतलब आप देखिए मैंने मल्टीपल बटन्स तो क्रिएट किए हैं, लेकिन मुझे पता कैसे चल रहा है कि कौन सी बटन दबाई यूजर ने, ऐड किया कि रिमूव, वो कैसे पता चलेगा? वो मुझे पता चलेगा क्योंकि मैंने गेट मेथड यूज किया है यहाँ पे, और गेट से क्या होगा, यूआरएल के अंदर वो चीज आ जाएगी कि भाई नेम तो यूजर नेम तो गौरव है, ये तो मुझे पता चल गया, लेकिन एक्शन क्या था वहाँ पर, क्या एक्शन किया था, क्या एक्शन ऐड किया था या रिमूव किया था। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि जो एक्शन है वो क्या है आपके पास, रिमूव। तो हम आगे के पेज पे पता लगा सकते हैं बेसिकली जो नेक्स्ट पेज है कि यूजर को यहाँ पर ऐड किया गया है या रिमूव किया गया है, ये भी हमको देखने को मिल जाएगा। तो एक, कितना सिंपल है आपको मल्टीपल बटन्स को यूज करना। आपको मल्टीपल बटन्स के लिए सिंपली क्या है, जो भी आपका इनपुट फील्ड है वो लिख दीजिए, और मल्टीपल बटन्स के लिए आप सिंपली दो इनपुट, अ, दो इनपुट बटन्स बना दीजिए टाइप इक्वल्स टू सबमिट करके, दोनों का वैल्यू अलग-अलग रख दीजिए आप, बस दोनों की डिफॉल्ट वैल्यू, एक की वैल्यू ऐड हो गई, एक की वैल्यू रिमूव हो गई, और नाम सेम रखिए आप दोनों का एक्शन, क्योंकि बैकएंड पे हमें ये भी तो पता चलना चाहिए कि एक्शन हुआ क्या है। तो एक्शन इक्वल्स टू अगर ऐड आया मतलब ऐड हुआ user, action equals to remove आया मतलब कि रिमूव हुआ है। एक बार वो करके देखते हैं। चलिए let's try to save this, let's run this. Let's say मैंने लिखा उर्मिला, ठीक है, उर्मिला और ऐड, देखिए यहाँ पे लिखा गया user name equals to Urmila and action equals to add. It's that simple, ठीक है, बहुत ही सिंपल है ये कि आपको कैसे मल्टीपल बटन्स को इंसर्ट करना है वेब पेज के अंदर। आपको सिंपली दो बटन्स रख दीजिए आप सिंपली उसको, और, अ, आप उसमें वैल्यू को सेम रख सकते हैं। नाउ नेक्स्ट चीज हमें जो देखनी है यहाँ पर वो ये है कि भाई चेक बॉक्सेस और रेडियो बटन में क्या डिफरेंस होता है। तो सिंपल बात है यार, चेक बॉक्स का यूज आप कहाँ पर करेंगे? चेक बॉक्स का यूज हम वहाँ पर करते हैं जहाँ पे हम एक से ज्यादा चीजें सेलेक्ट करना हो हमें, ठीक है, दो तीन चार चीजें सेलेक्ट करना हो, वहाँ पे अपन चेक बॉक्स का यूज करते हैं। और जहाँ पे अपन को सिर्फ एक ही चीज सेलेक्ट करना हो, जैसे मेल या फीमेल या ट्रांसजेंडर, तो वहाँ पर अपन रेडियो, रेडियो बटन का यूज करते हैं, ठीक है। एक बार इसको अपन करके देखते हैं। लेट्स से एंटर, ठीक है, चेक बॉक्स और रेडियो, ठीक है। तो यहाँ पे लेट्स से मैंने लिखा जेंडर, ठीक, जेंडर, और let's say input type equals to check box, type equals to check box, नेम इक्वल्स टू रहने दीजिए अभी, वैल्यू इक्वल्स टू भी रहने दीजिए, ठीक है। चेक बॉक्स आ जाएगा जेंडर के आगे, ठीक है। अब जस्ट अपन एक, एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, ठीक है, और एक और यहाँ पे इनपुट टैग दे देता हूँ, input type equals to check box, name equals to let's say nothing, value equals to let's say nothing, ठीक है। अब अपन देखते हैं जो हमारा रेडियो वाला सीन था, ठीक है। अम, यहाँ पे मैं दे देता हूँ लेट्स से लैंग्वेजेस, लैंग्वेजेस, ठीक है, लैंग्वेजेस, यहाँ पे लिख दी मैंने हिंदी, यहाँ पे लेट्स से मैंने लिख दी इंग्लिश, ठीक, इंग्लिश। जबकि एक नीचे मैं बना रहा हूँ टैग जेंडर के लिए, जेंडर मेल, यहाँ पे बी आर का यूज करते हैं लेट्स से, ऊपर भी अपन बी आर का यूज कर लेते हैं, ठीक, मेल, लेबलिंग भी कर सकते हैं वैसे अपन यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं उसमें। Input type equals to, input type equals to radio, type equals to radio, name equals to let's say हमने बोला, um, gender, value equals to let's say nothing रखते हैं, और एक लेट्स से मैंने बोला फीमेल, ठीक है, सेम टू सेम चीज़ यहाँ पे भी कर देंगे हम फीमेल में। ये वैसे बहुत ही सिंपल चीज़ है, input type equals to radio, name equals to gender, value equals to this, ठीक। अभी अपन इसको सेव करते हैं। अच्छा, सबमिट करने के लिए बटन यहाँ पे मैं नहीं ले रहा हूँ, जस्ट, अ, चलिए कर ले ही लेते हैं वो भी। Input type equals to submit, value equals to let's say login, okay, test. यहाँ पे देखिए लैंग्वेजेस हिंदी इंग्लिश, ये जेंडर सामने आ रहा है, इसको अपन थोड़ा सा यहाँ पे भी एक बी आर टैग लगा देते तो ये बी आर हो जाएगा नीचे। नाउ अपन इसको चलाते हैं, ओके। देखिए languages Hindi English gender male female. अब मैं मेल सेलेक्ट कर रहा हूँ, फीमेल सेलेक्ट कर रहा हूँ, तो कोई एक ही सेलेक्ट होगा, जबकि हिंदी इंग्लिश दोनों सेलेक्ट हो सकती है। तो चेक बॉक्स और रेडियो बटन में क्या डिफरेंस होता है? बहुत ही सिंपल डिफरेंस होता है। चेक बॉक्स के केस में आप मल्टीपल चीजें सेलेक्ट कर सकते हैं एक बार में, जबकि रेडियो बटन में आप एक बार में एक ही वैल्यू को सिलेक्ट कर सकते हैं। पर हमको दोनों का यूज कब कहाँ पे करना है, सिंपल बात, जब अपने पास मल्टीपल पॉसिबिलिटीज हो, जैसे आपको कौन कौन सी लैंग्वेजेस आती हैं तो वहाँ पे हिंदी इंग्लिश फ्रेंच जर्मन बहुत सारी डाल के चेक बॉक्स बना सकते हो। लेकिन अगर मैं बोल रहा हूँ जेंडर क्या है, तो ऐसा नहीं आपने बोला मेल भी है मेरा तो फीमेल भी है, ट्रांस, ऐसा नहीं होता कुछ भी, है ना। So it's very important to understand the difference कि कब आपको चेक बॉक्स यूज करना है और कब आपको यूज करना है रेडियो बटन। आई होप आपको ये बहुत ही अच्छे से समझ में आ चुका होगा, पर स्टिल हम इसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि हमने यहाँ पे क्या देखा है, ठीक है। तो हमने सिंपल सी एक चीज देखी यहाँ पर कि अगर हमारे पास अगर हमारे पास चेकबॉक्स होता है तो हम उसमें मल्टीपल चीजें सिलेक्ट कर सकते हैं, पर अगर हमारे पास रेडियो बटन होती तो हम उसमें एक बार में एक ही चीज सिलेक्ट कर पाते हैं। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गया बहुत अच्छे से। See you in the next video, thank you so much, bye bye.